हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet 2021 के expected cut off से रिलेटेड रहेगी कि state wise expected cut off क्या रहने वाली है किस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर। तो गाइज़ मैंने ऑलरेडी कुछ वीडियोस डाली है जिसमें ऑलमोस्ट सभी स्टेट्स मैंने इंक्लूड किए हैं, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स के कमेंट आए हैं पर्टिकुलर स्टेट्स को लेकर कि हमारे स्टेट का ये बताइए कि expected cut off categorywise क्या रहने वाला है। तो गाइज़ ये यहाँ मैंने स्टेट वाइज ही cut off ली है 2017, 18, 19, 20 एंड 21 की एक्सपेक्टेड क्या रहने वाली है, और बाकी जो प्रीवियस ईयर है उनके एक्स उनकी एक्चुअल जो cut off है वो क्या रही है, ये पूरा डिस्कशन आज मैं इस वीडियो में करने वाली हूँ। तो जिन जिन स्टूडेंट्स के कमेंट्स आए हैं, ज़्यादा कमेंट्स जिन स्टेट्स के आए हैं, मैं उन्हीं स्टेट्स को पहले मैंने उठाया है। तो सबसे पहले west bengal से सबसे ज़्यादा कमेंट्स आए हैं, तो मैंने जो डेटा लिया है वो west bengal का लिया है। तो स्टेट वाइज कोटा के अंदर देखिए, state quota का जो बेनिफिट होता है वो 85% रिजर्वेशन होता है। तो 85% जो रिजर्वेशन है state quota के थ्रू, मैं उसी की बात करने वाली हूँ। तो neet 2021 की जे देखिए expected cut off क्या रहने वाली है। इससे पहले गाइज यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आपके exam official notice result cut off से रिलेटेड की जो पल पल की अपडेट होगी वो आपको मेरे चैनल के ऊपर अवेलेबल मिलेगी। अब देखिए हम चलते हैं west bengal का जो एक्चुअल डेटा है वो क्या है। तो गाइज़ यहाँ west bengal का एक्चुअल डेटा मैंने यहाँ पर उठाया है, ठीक है। west bengal की cut off की बात की जाए, जनरल, OBC, SC, ST category यहाँ पर ली है। तो अगर 2017 की मैं सबसे पहले बात करती हूँ कि 2017 की जो एक्चुअल cut off रही है जनरल कैटेगरी की वो रही है फोर सिक्स फोर, चार सौ चौंसठ। OBC category की थी 461, SC category की 321 और ST category की 156 नंबर cut off रही थी 2017 की एक्चुअल cut off है ये। उसके बाद 2018 की अगर बात की जाए तो 2018 की जो एक्चुअल cut off रही है जनरल कैटेगरी के लिए 481 मार्क्स रही है। 481 जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स थे उनका एडमिशन हो गया है, ठीक है। OBC category के अंदर 474 एक्स जो cut off थी वो गई थी। SC category की 349 cut off गई थी और ST category की गाइस बहुत ही कम cut off गई थी 183। अब देखिए आपने काफ़ी जगह सोशल मीडिया पर देखा होगा कि 200, 250, 300 नंबर वाले बच्चों को मिला MBBS कॉलेज। तो गाइस वो कैटेगरी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस पर्टिकुलर कैटेगरी से बिलोंग करते हो, किस स्टेट से बिलोंग करते हो और उस स्टेट के अंदर कितनी नंबर ऑफ सीट्स है। तो उनके ऊपर ये पूरा जो डेटा होता है कि आपका जो cut off है वो कितना जाने वाला है, वो पूरा उनके ऊपर डिपेंड करता है। अब मैं 2019 की अगर बात करूँ तो 2019 की जनरल की एक्सपेक्टेड, सॉरी एक्चुअल एक्चुअल जो cut off गई है वो 518 गई है, ओबीसी की 510 cut off गई है, एससी की तीन सौ चौरासी गई है और एसटी की आपकी इनकी cut off 185 गई है, ठीक है। अब देखिए आप यहाँ देख सकते हैं 2017 में जो cut off गई थी 2018 में गई है, 19 में गई है, इंक्रीज़ हो रहा है कंटिन्यू। ऐसे ही अगर मैं 2020 की बात करूँ तो 2020 के अंदर भी डेटा आपका इंक्रीज हुआ है, जो cut off है वो इंक्रीज हुई है सभी कैटेगरीज के अंदर। तो 2021 की अगर बात की जाती है तो गाइस जो आपकी जो cut off है वो 2020 से भी इंक्रीज होने वाली है। आपको ये मानकर चलना है कि 2020 की जो cut off है उससे बिलो cut off नहीं जाने वाली है, उससे अबव cut off आपकी जाएगी। तो यदि आपके मार्क्स में 2021 की expected cut off की अगर मैं बात करूं तो जनरल कैटेगरी के अंदर यदि आपके मार्क्स 530 टू 540 के आसपास है तभी आपको मानकर चलना है कि आपका west bengal state के अंदर एमबीबीएस कॉलेज आपको मिल पाएगा। ओबीसी कैटेगरी की अगर बात की जाती है तो ओबीसी की आपको एक्सपेक्टेड मानकर चलना है 520 टू 530, अगर इतने मार्क्स बनते हैं तो ही आपका हो पाएगा। एससी कैटेगरी की जो expected cut off मानी गई है वो मानी गई है 400 टू 410 और एसटी कैटेगरी की expected cut off मानी गई है 200 टू 205, ठीक है। ये expected cut off मानी गई है गाइज, इतनी एक्सपेक्टेड, अ, जो cut off है वो जाने वाली है, इससे कम आपकी cut off नहीं जाने वाली है। तो फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैंने west bengal स्पेशली इसलिए उठाया क्योंकि west bengal से काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के कमेंट्स आए थे कि उनको west bengal की cut off चाहिए, इसलिए मैंने ये एक्चुअल डेटा के साथ वीडियो बनाई थी। तो और भी किसी स्टेट का अगर आपको एक्चुअल डेटा चाहिए तो लास्ट ईयर, प्रीवियस ईयर जितने भी ईयर्स हैं उन सभी का एक्चुअल डेटा लिया जाएगा, 2021 का एक्सपेक्टेड लिया जाएगा, फिर आपको बताया जाएगा। तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा जिस भी पर्टिकुलर स्टेट का आपको चाहिए। ओके गाइज, यदि वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.